Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope so कि सभी बहुत अच्छे होंगे। और गुड मॉर्निंग आप सभी को मेरी तरफ से। आप आज है संडे और ये संडे का ब्लॉग है। मेरे हस्बैंड कर रहे हैं पूजा, पूजा करने के लिए गए हैं। मेरा बेटा देख रहा है कार्टून। मैं नहा गई हूँ, मेरे हस्बैंड भी नहा गए हैं और बेटा नहीं नहाया है अभी, क्योंकि उसको जाना है बाल कटवाने के लिए। तो जब बाल कटवा के आएगा उसके बाद नहाएगा। धूप बहुत तेज़ आ गई है और आज मैं बना रही हूँ, क्या बना रही हूँ, आज मैं बनाऊंगी मैक्रोनी नाश्ते में। और फिर हमको जाना है मार्केट, क्योंकि मेरे हस्बैंड को जाना है शादी में, तो उनको अपने लिए कुछ जैकेट जुकेट देखना है, तो मार्केट चलेंगे हम। और पहले मैं बना लेती हूँ नाश्ता। और सारा काम हो गया है, झाड़ू पोछा सब हो गया है। अब वो देखिए उधर मेरा बेटा देख रहा है टीवी और मेरे हस्बैंड कर रहे हैं पूजा। मैं आपको दिखाती हूँ कैसे कैसे क्या क्या कर रहे हैं सब लोग, और फिर बनाती हूँ मैं नाश्ता। तो आप लोग बने रहे ब्लॉग में मेरे साथ, ठीक है। दिखा दो बस इतनी ही। इतनी बहुत होती मैक्रोनी ना। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं मैक्रोनी बना रही हूँ। सभी लोग नहा गए हैं, बस बेटा रह रखा है मेरा नहाने के लिए और उसने बाल कटाने जाना है, वो उसके बाद ही नहाएगा। तो मैं रात के जो बर्तन धोए थे उनको लगा रही हूँ और यहाँ पे मैंने मैक्रोनी को बॉईल करने के लिए रख लिया है। तो मैक्रोनी बॉईल करने के लिए मैंने पानी डाला है, उसमें मैक्रोनी डाली और थोड़ा सा नमक और ऑयल डाल दिया है, ताकि नमक से ना वो अंदर तक अच्छे से नमकीन हो जाए और जल्दी से बॉईल भी हो जाए। और तेल इसलिए डालते हैं कि ताकि वो आपस में चिपके ना, अच्छे से एक एक अलग होके आए। तो मैं इस तरह से कल रात के जो बर्तन धोए थे, सबसे पहले मेरा सुबह उठ के मॉर्निंग में यही काम होता है कि जो बर्तन होते हैं उनको लगाना। और इस चीज़ में ना मुझे बहुत आलस आती है, मतलब बर्तन धो के जो मैंने रात को रखे रहते हैं उनको लगाना, ये मुझे बहुत बेकार सा लगता है। और इसके बाद मुझे आरओ का पानी भरना है, मतलब बोतलों में।
तो सुबह का टाइम जो होता है बहुत बिज़ी होता है, लेकिन आज संडे है तो आज थोड़ा धीरे धीरे सारा काम होता है। हम पहले सो के जब उठते हैं तो फिर थोड़ा थोड़ा चाय पीते हैं, उसके बाद हम आ, मतलब नहाते हैं और मतलब धीरे धीरे काम होता है। लेकिन जिस दिन ड्यूटी होती है, स्कूल होता है ना, बाकी के जो छः दिन होते हैं ना बहुत ही बिजी होते हैं। सुबह मतलब चाय भी नहीं पी जाती ठीक से, मतलब एक कह सकते हैं कि अपना मुंह धोने का भी टाइम नहीं लगता जब तक ड्यूटी वाले और स्कूल वाले गए ना। तो ऐसा होता है हमारा हाउस वाइफ का जो शेड्यूल होता है। संडे के दिन भी हमको काम करना होता है, लेकिन संडे के दिन थोड़ा धीरे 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 मतलब थोड़ा बैठ के मतलब थोड़ा अपने लिए भी टाइम निकाल सकते हैं, ये कह सकते हैं। बाकी संडे के दिन और ज़्यादा काम होता है, पूरे दिन लगे रहो, लेकिन यह है कि संडे के दिन तसल्ली से थोड़ा हम काम कर सकते हैं और दिन जल्दी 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 रहता है काम करने का। तो इधर मेरी मैक्रोनी भी बनती रहेगी, जब तक मैक्रोनी बॉईल होती है तब तक मैं जल चढ़ा के आ जाती हूँ और उसके बाद बनाऊँगी मैक्रोनी। जब तक मेरे हस्बैंड पूजा कर रहे हैं तब तक मैं बर्तन लगाने के बाद जो मैक्रोनी में सामान डलता है वो मैं सब्जी वेजिटेबल जो भी होते हैं कट करके रख लूँगी, जैसे कि प्याज हो गया, टमाटर हो गया, शिमला मिर्च, और आज मैं इसमें ना पत्ता गोभी भी डाल रही हूँ। तो ये सब चीज़ें मैं काट के रख लेती हूँ और उसके बाद जैसे ही मैं पूजा करके मतलब जल चढ़ा के आऊँगी तो मैक्रोनी भी ठंडी हो जाएगी, तो फटाफट से मैं मैक्रोनी बना लूँगी और गरम-गरम सभी लोग खा लेंगे। तो इसमें मैं हरी मिर्च भी डाल रही हूँ आज काट के, और मेरे बेटे को नहीं पसंद हरी मिर्च तो थोड़ा मैं मोटी-मोटी काटूंगी ताकि वो अलग कर सके, और लाल मिर्च मैं स्किप करूँगी इसमें। तो मैं क्या कर रही थी ना फ्रेंड्स, साथ साथ में मैक्रोनियों को भी चलाते रह रही थी और उसके आगे की तैयारी भी कर रही थी। तो कभी-कभी क्या होता है ना, मेरे साथ तो अक्सर होता है ऐसा, किचन में ही रहते हैं लेकिन गैस में जो चीज़ें रखी रहती हैं उन पे ध्यान ही नहीं जाता। जैसे दूध रखा है तो दूध निकल जाता है। इधर देखिए मेरा बेटा ये कार्टून देख रहा है और ये पूजा में चढ़े हुए फल निकल रखे हैं तो इनको भी मैं काट के दूंगी, नाश्ता करने के बाद दूंगी। और इधर ये देखिए मेरी मैक्रोनी अच्छे से बॉईल हो गई है, ये देखिए। तो मैं अब इनको गैस बंद करके इनको ठंडा होने के लिए निकाल लेती हूँ और चॉपर में मैं फटाफट ये सब्जियाँ भी चॉप कर लेती हूँ। उसके बाद मैं इनको धोने के लिए डाल दूँगी। तो फ्रेंड्स मैंने सारी तैयारी करके रखी थी मैक्रोनी की कि मैं मैक्रोनी की फुल रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। वैसे तो मेरा दूसरा चैनल है, मैंने बहुत बार आपको बताया है, Renu recipe and lifestyle, उस पर मैं हर तरह की रेसिपी शेयर करती हूँ। तो ये मैक्रोनी की रेसिपी भी मैंने शेयर की है, अगर आपको देखनी है तो आप उस चैनल पे जाके देख सकते हैं। चीज़ी मैक्रोनी है, प्लेन मैक्रोनी है, टमाटो मैक्रोनी है।
तो मैंने सोचा आपको इस चैनल पे भी थोड़ा बहुत शेयर कर दूंगी, लेकिन मैं सारी तैयारी करके गई तो देखा मेरे हस्बैंड ने पूजा नहीं करी थी, उनको टाइम लगता है पूजा करने में, मैं तो खाली जल चढ़ाती हूँ। तो मैंने कहा जब तक पूजा करते हैं तब तक मैं मैक्रोनी बना लेती हूँ, और मैं भूल ही गई वीडियो को शूट करना, आगे मैक्रोनी की वीडियो शूट करना भूल गई। और फिर जब तक मैं जल चढ़ा के आई ना फ्रेंड्स, मेरे हस्बैंड ने ना आ, प्लेट में रख दिया था, और जैसे ही मैं जल चढ़ा के आई तो हम खाने लग गए और मुझे याद ही नहीं आया कि सूट भी करना है। और उसके बाद जब बहुत बाद में मुझे याद आया कि अरे मैंने मैक्रोनी की आधी रेसिपी शेयर करी थी और पूरी तो करी ही नहीं, तो माफ़ करिएगा मुझे, मैं फुल रेसिपी शेयर नहीं कर पाई। तो ये मैंने सारी चीज़ें चॉप करके रख ली है और इधर मेरी मैक्रोनी भी अच्छे से बॉईल हो गई है। आगे की रेसिपी मैं शेयर नहीं कर पाई, तो आप ब्लॉग में बने रहिए फ्रेंड्स, पता ही नहीं चला। तो फ्रेंड्स क्या बोलते हैं, मैक्रोनी मैंने बना ली थी और मैक्रोनी हमने खा ली और मैं सूट करना ही भूल गई हूँ। क्या बोलते हैं, मैक्रोनी बनाने के बाद ना मैं पूजा करने लग गई और जैसे मैं पूजा कर रही थी तो तब तक मेरे हस्बैंड मेरे बेटे को दे दिए और पूजा करने के बाद तुरंत हम मैंने थोड़ी थोड़ी सी बना रखी थी और फिर मैं भी खाने लगी और भूल गई। और अभी याद आ रहा है कि अरे मैंने तो सूट किया ही नहीं वो। और उसके बाद मैं कपड़े उपड़े धोए मैंने और अब मैं बिग बॉस देख रही हूँ और साथ में ही देखिए सिलबट्टे में मैं हरी चटनी बना रही हूँ, धनिया, लहसुन के पत्ते और हरी मिर्च, और इसमें थोड़ा सा नमक डालूंगी। और मेरे हस्बैंड जा रखे हैं मार्केट छोटू के बाल कटवाने के लिए, तो मैंने उनको बोला कि संतरे लेके आना, वो संतरे लेके आएंगे और उसके बाद हम बनाएंगे खटाई। और यहाँ पर दीदी लोग हैं वो भी मार्केट जा रखे हैं, तो वो भी बोल रखे हैं, बोल रहे थे कि मैं हम जल्दी आते हैं मार्केट से, फिर हम खटाई बनाएंगे। नमक डालने के लिए लेके जा रही हूँ। और अब मैं आराम से ये पहले हरा नमक भी पीसूँगी और साथ साथ बिग बॉस भी देखूँगी। तो खटाई की वीडियो हो सके तो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और सॉरी फ्रेंड्स, मैक्रोनी की वीडियो नहीं कर पाई शेयर, तो नेक्स्ट टाइम कभी कर लूँगी, पता नहीं कैसे दिमाग से निकल गया मेरा। तो चलिए, रिमोट ख़राब हो रखा है तो टीवी यहाँ से चलानी पड़ती है आजकल, और खांसी बहुत हो रही है इसलिए हाँ, जैसे जैसे बोल रही हूँ ना तो सांस फूल रही है और फिर खांसी आ रही है। तो थोड़ी देर में मिलती हूँ मैं आपसे, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, हरा धनिया है, बिल्कुल फ्रेश धनिया है, लहसुन की पत्तियां हैं और चार मैंने मिर्ची डाल रखी है। और अब मैं इसमें डालूंगी, ये देखिए नमक लेके आई हूँ, नमक डालूंगी और फिर इसे अच्छे से पीसूंगी। इसमें मैंने आलू थींचे थे तो थोड़ा आपको ऐसा लग रहा होगा गंदा है, लेकिन गंदा नहीं है ये।
तो पहले बना लेती हूँ, फिर मिलती हूँ मैं आपसे, ठीक है? Friends, welcome to my channel. दोबारा आ गई मैं आप लोगों के साथ बातें करने, और सच्ची में मैं बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हूँ इस बात के लिए कि मैंने आप लोगों के साथ मैक्रोनी की वीडियो भी शेयर नहीं कर पाई, वो मिस हो गई है। और क्या होता है ना, संडे को जब फैमिली, सारी फैमिली एक साथ घर पे रहते हैं ना, तो ब्लॉग बनाने मैं सच में भूल जाती हूँ। फैमिली के साथ संडे का ही टाइम एक ऐसा मिलता है साथ बिताने के लिए, तो मैं भूल जाती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं मैक्रोनी की वीडियो शेयर नहीं कर पाई आप लोगों के साथ। और उसके बाद मैंने सिलबट्टे में जो चटनी बना रही थी मैं, आ, हरा नमक, वो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था और बोला था कि आप लोगों के साथ खटाई वाली वीडियो तो पक्का शेयर करूँगी, लेकिन वो भी नहीं कर पाई। हुआ यूँ कि मेरे हस्बैंड जो हैं डेढ़ बजे तो मार्केट से आए, उसके बाद ना मैं खाना बनाने लग गई। मैंने वेज पुलाव बनाया था और जब तक मैंने पुलाव बनाया तब तक उन लोगों ने खटाई बना दी। और उसके बाद उन मेरे को बुला रहे थे तो मैं तुरंत गैस बंद करके बाहर गई और खटाई हमने खाने लग गए और मैं भूल गई वीडियो शूट करना। तो इसके लिए I am so sorry कि मैंने दो बार बोला और दोनों ही बार मैं कर नहीं पाई। सच्ची में मुझे बहुत बुरा लग रहा है। सोचा था कि ये वीडियो यहीं पे छोड़ दूं, लेकिन ये भी गलत होगा। तो फ्रेंड्स, अभी है रात का टाइम और अभी सात साढ़े सात का टाइम हो रहा है और मेरे हस्बैंड अभी भी मार्केट गए हैं और मेरा बेटा भी मार्केट गया है। और मैंने कल रात वाला बिग बॉस आधा देखा था सुबह, क्योंकि संडे के दिन इतना बिजी शेड्यूल रहता है कि मैं बिग बॉस भी नहीं देख पाई। तो अभी जो बचा था बिग बॉस वो मैंने देखा और साथ ही साथ मैंने आज बहुत सारे कपड़े भी धोए थे सुबह, तो मैंने उनकी, उनको फोल्ड किया और सबकी अलमारी में कपड़े लगाए। और साथ ही साथ आज हमें फिर से शादी में जाना है यहाँ पे, तो मैं फिर से रेडी हो गई हूँ। आज मैं ये सूट में जा रही हूँ, गर्म सूट में, क्योंकि बाहर का मौसम बहुत ठंडा है। वैसे मुझे कल ठंडा नहीं लगा था, क्योंकि कल जो हाँ, साड़ी मैंने पहनी थी उसके बाजू पूरे थे, तो इसलिए ठंड नहीं लगी थी। लेकिन फिर भी ठंडा हो गया है मौसम, तो अपनी केयर करनी चाहिए। और फ्रेंड्स, शादी में जा रहे हैं और आवाज़ से आपको पता लग रहा होगा अभी भी खांसी हो रही है। तो शादी में ना मैं नॉर्मल खाना खाती हूँ, वैसा खाना नहीं खाती हूँ जो मतलब आ, मेरे लिए अच्छा नहीं है। तो क्योंकि मुझे भी पता है मेरी तबीयत ख़राब है और मेरे हस्बैंड और मेरे बेटे की भी तबीयत ख़राब है, तो उधर से भी कोई नहीं जा रहा है शायद आज शादी में, तो हमको फिर जाना ही पड़ेगा। और कल मेरे बेटे का स्कूल में फंक्शन है, तो वहाँ भी हमको जाना है, इन्होंने हाफ डे लिया है। तो अभी मैं रेडी हो गई हूँ, बस बाल नहीं बनाए हैं। ये देखिए बाल अभी बनाऊँगी, अभी टाइम है, जाएंगे हम नौ बजे तक जाएंगे, तो अभी टाइम है। तो मैंने सोचा कि बहुत थक गई हूँ काम करते करते, तो मैंने सोचा जब तक मेरे हस्बैंड आते हैं तब तक मैं थोड़ा सा रिलैक्स कर लेती हूँ। और नेल पेंट निकली है, थोड़ा इसको भी लगाऊंगी, बाल बनाऊंगी और थोड़ा सा आराम करूँगी। आजकल तबीयत ख़राब है ना, तो कंटिन्यू काम करने से थकान बहुत ज़्यादा हो रही है, तो इसलिए। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा। और इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। मिलूँगी आपको नेक्स्ट ब्लॉग में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय और फ्रेंड्स, जय माता दी।